तो अभी मैं almost 15-20 मिनट से बैठ के ये portrait edit कर रहा था जो आप screen पे before and after देख रहे हो अब ये photo मैंने 4-5 महीने हो गए हमने यहाँ पे इसी studio में इसी जगहाँ पे shoot कर रहा था गौरफ model है या मैं Instagram handle देदूँगा गौरफ का ये एक advanced level का portrait editing video है start करते हैं जल्दी से and देखते हैं क्या-क्या चीजें मैं use करता हूँ personally to edit a portrait so ये एक before after है इसको मैं reset कर दता हूँ फिर से पूरा editing करेंगे step by step मैं आपको सारी चीज़े दिखाऊंगा ये हो गया reset अब left में जो है वो before है right में after है ताकि जो मैं changes कर रहा हूँ आप साथ-साथ देख पाऊगे सबसे पहली चीज़ जो मैं adjust करता हूँ अगर मैं portrait edit कर रहा हूँ I make sure कि मैं wide balance सबसे पहले adjust कर रहा हूँ अब क्यूंकि ये raw में short है इसलिए में पास बहुत scope है मैं white balance अच्छे से set कर सकता हूँ तो temperature को adjust करते हैं इतना में ठीक लग रहा है 44-58 अब ये सब का अपना-पना depend करता है मैं try कर रहा हूँ जो skin tone है नॉर्मल raw photo में थोड़ा warm जा रहा है तो यहां में हलका सा cool कर दिया मैंने अब next चीज आती है portrait में जो मैं सबसे पहले चीज touch up करता हूँ वो है face अब यहां पर सबसे पहले जो मैं चीज correct करता हूँ वो है skin का texture और उसके लिए मैं texture और clarity के साथ थोड़ा play around करता हूँ तो यहां से मैं adjustment brush को मैंने select कर लिया है मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर लूँ है यहां से show select mask over lay on करके and I'll quickly select the area जहां पर मुझे skin smoothening थोड़ा करना है अब यह skin to skin depend करता है कि आपको कितना smoothening करना है यहां मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा हो सकता है शायद जादा smooth कर दूँ but it totally depends अगर female model है obviously आप थोड़ा जादा skin smoothing करोंगे यहां पर मैं हलका करूँगा थोड़ा so that male face है तो texture retained रहे तो यहां पर मैं selection कर रहा हूँ red color में आप देख सकते हो जो भी selection है mostly I'm trying to cover forehead, cheek का area and nose है वहां पर, जहां beard है वो area मैं पूरा avoid कर रहा हूँ eyebrows avoid करूँगा, even the eyes अभी select करने के बाद जो सबसे पहली चीज मैं adjust करता हूँ वो है texture अब आप ध्यान से देखना जब मैं texture को change कर रहा हूँ तो आप यह देखो, texture अगर मैं एकदम minimum लेके जाता हूँ चलो एक बार यहां भी clarity और texture का difference देख लेते हैं जल्दी से, यह एकदम minimum texture है, एकदम skin को smooth कर दी है, अगर फीमेल model का portrait होता बहुत सही लगता उस पर, reset कर देते हैं अब clarity को अगर मैं एकदम minus में लेके आऊँगा, आप देखना, जो brightness है, उसको एकदम पूरा खदम कर रहा है, basically contrast को एकदम खदम कर रहा है, तो वो चीज मुझे यहां नहीं चाहिए, इसलिए मैं texture को कम करूँगा, अब वो कितना कम करना है, यह आपके उपर depend करता है, इस skin कई साब से I'll try to get it 45 अभी मैं रख रहा हूँ, still आप before and after देखोगे, काफी difference आपको दिखेगा, अब texture मैंने हलका सा कम किया, यहां मैं clarity को भी बहुत हलका सा कम करूँगा, so that हलका सा around 10% मैं कर देता हूँ, 10-11%, so that मेरा जो थोड़ा hot spot बन रहा था, especially nose पे, वो थोड़ा कम हो जाएगा, अब इसका एक मैं shortcut भी बताता हूँ, अगर आपको इतना texture और clarity का, अगर आपको इतना knowledge नहीं है, और यह बहुत साइट रहा है, मैं यह चीजें सिरफ अपने advanced courses में, जो one-to-one होते हैं, या मैं जो online launch करने वाला हूँ, उसमें चीजें बताता हूँ, but because of this lockdown thing going on, म जो भी हो सकते हैं, जतना I am trying to share it for free on YouTube, what you can do is subscribe कर लेना, like कर देना, and comment करके बताने वीडियो कैसा लग रहा है, going back to the वीडियो, अब एक मैं आपको shortcut बताने वाला था, for example, मुझे यह चीज नहीं करना, तो मैं texture of clarity एक बार reset कर देता हूँ, अब यहाँ पे आप जाओगे, so य मैं फिर से दिखाता हूँ, इधर effects panel के यहाँ पे यह presets हो दे हैं, यहाँ से भी आप skin smooth option select कर सकते हो, यहाँ पे basically क्या कर रहा है, sharpness increase करके clarity पूरा minus कर रहा है, अब clarity मुझे minus नहीं करना थो, मैं option select नहीं करूँगा, अगर आपको जल्दी करना आप कर सकते हो, जो मैंने texture किय जा था, minus 45 मैं उसको select कर लूँगा, and clarity minus 10, ठीक है, तो यह हो गया starting point जहाँ पे मैंने face के ऊपर retouching कर दी है, अब next चीज है, जहाँ में spot removal, जो face में spots है, unwanted अगर आपको वो हटाने है, उसके लिए spot removal tool है, उसको आप ले सकते हो, मैं इसको और zoom in कर लेता हूँ, one is to one, अब I'll do it quickly, मैं इतना in depth नहीं जा रहा, but just to show you guys quickly, कि कैसे आप इसको correct कर सकते हो, so that आपको idea लग जाएगा, अब मैं एक एक करके पूरा नहीं करूँगा, मैं ज़स्ट दो तीन करके दिखा देता हूँ, so that आप before and after में compare कर सकते हो, so this is before and after, इससे आपको idea लग जाएगा, spot removal का, so skin क मैंने आपको basic example दिखा दिया, क्या क्या चीज़ आप adjust कर सकते हो, next चीज चो मेरे लिए बहुत important है, वो है sharpening beard, eyebrows and eyes, अब उसके लिए again मैं यहाँ पर adjustment brush लूँगा, one is to two zoom पर चले जाते हैं, तो यहाँ पर मैं जो select करूँगा, जैसे मैंने बताया, eyebrows को, then eyes को, obviously मैं select करूँ दोनों side का, यह हो गया, then जहां भी मुझे facial hair है, especially जो दाड़ी है, वहाँ पर मैं इस brush को apply कर दूँगा, अब यह मेरा पूरा area select हो गया है, अब इधर मैं, अब आपके पास option है, आप sharpness भी adjust कर सकते हो, मैं आजकल कुछ ज़्यादा texture के साथ लिए around करता, मैं आपको difference भी द दिया है मेरा, ठीक है, अब अगर मैं आपे sharpness maximum लेके जाता हूँ, obviously काफी अच्छा कर रहा है, sharp कर रहा है skin को, but काईना कही थोड़ा noise भी introduce हो रहा है, तो वो हम adjust कर सकते हैं, अगर मैं texture को increase करता हूँ, तो यहाँ पे क्या कर रहा है, मुझे काईना कही clarity और sharpness दोनों का mix द contrast बढ़ा रहा है, bright को और bright कर रहा है, saturation बहुत अजीर सा कर रहा है, तो clarity दियो मैं for sure नहीं लूँगा, तो मैं यह texture को adjust करूँगा, and I'll try to get it somewhere around 40-45, ठीक है, तो इसको मैं एक बार zoom out करके दिखाता हूँ, तो आप clearly देख सकते हो difference, कि यहाँ पे कितना sharpness आ गया है, दाड़ी में, eyes में and eyebrows में, अब eyes में मेरा next focus होता है, skin हो गया, दाड़ी का sharpness फगेरा हो गया, eyes पे portrait में हमीशा सबसे पहले जो भी देखता है, वो eyes पे ही जाता है, अब एक interesting चीज जो again शायद आपको ना बता हो, आप कहीं ना देखो, यह जो effect है, यहाँ पे iris, eyes के लिए भी एक preset ह होता है, आप यहाँ जाओगे, iris enhance करके होता है, उसको आप select कर सकते हो, अब यह by default क्या कर रहा है, exposure बढ़ा रहा है, saturation बढ़ा रहा है, मुझे saturation नहीं चाहिए, मैं saturation कम कर दूँगा, clarity भी कम कर दूँगा, और सिरफ यह जो white part है eyes का, वहाँ पे मैं इसको paint करूँगा brush को, अब यहाँ पे आपके उपर है, आप कैसे adjust करना चाहरे हो, हर एक eye का different level होगा, जो आप adjust करना चाहरे हो, मैं यहाँ जो adjust कर रहा हूँ, वो whites, highlights और exposure को कर रहा हूँ, तो कहीं न कहीं, this is good enough, तो अगर आप before and after देखोगे eyes में, काफी difference देखेगा, तो यह कुछ initial चीज़ें ह जो मैं adjust करूँगा वो है hair पे, अब hair पे मुझे चाहिए थोड़ा सा sharpness and clarity दिखाना, तो मैं again selective brush लूँगा, and यहाँ पे especially जो highlights हैं hair में, उसको select करूँगा, अब यहाँ से आप highlights adjust कर सकते हो, मैं थोड़ा सा contrast ले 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 था हूँ, and texture, because मुझे बालों में clarity दिखाना है, and हल हलका सा, बहुत हलका सा clarity, so यह है, जो मैं hairs पे करता हूँ, सबका अलग-लग style होता है, मैं थोड़ा सा touch up hair पे दे देता हूँ, एक interesting चीज दिखाता हूँ, जिसके लिए अगर गौरवी वीडियो देख रहा है, वो मुझे घालियां देगा, मैं दिखाता हूँ क्या चीज है अब जिसे मैंने बालों पे कर रहा है, अब आप यहां क्या कर सकते हो, यह color का option होता है, यह एक और advanced feature है, जो शायद आपने explore ना कर रहा हूँ, color में जाके मैं जो color use करूँगा, for example, अगर मैं color use करता हूँ, तो वो hair पे आप यह color add कर सकते हो, यहां पे मैं bright part में कर रहा because अगर यह color video देख रहा है, उसको अच्छा नहीं लगेगा चायद, so this is one thing that you can do, almost चीजें हो चुकी है, अब एक चीज, because यह जो shoot था, यहां पे हमारा main focus था, हम body shots ले रहे थे, obviously यह portfolio में भी ऐसे shots काम आ सकते हैं, तो जो arms हैं, इस पे अगर मुझे थोड़ा focus दिखाना है, तो वहां में थोड़ा सा clarity enhance कर सकता हूं, तो मैं quickly selection कर लेता हूं, let's suppose इतना area, and यह area भी, अब यहां पे मुझे क्या करना है, मुझे हलका सा clarity increase करना है, and हलका सा texture, और हलका सा contrast कर दूँगा, so that वो muscular जो look है, biceps में, वो अच्छे से निकल सक है, अब एक interesting चीज मैं दिखाता ह हूं, HSL hue saturation luminance में, which is an optional thing, but मैं इसको हमेशा try करता हूं, अब skin में जो color होता है, एक human subject के, वो orange और yellow के बीच के tones का होता है, तो मैं एक चीज क्या करता हूं, luminance में जाता हूं, अब आप देखो, मैं orange को increase करूंगा, तो आप face पे देखना brightness के से change हो रहा है, तो अगर आप बह glow आजाएगा face पे, and yellow को अगर आप adjust करना चाहरे हो, तो आप yellow को भी थोड़ा बहुत adjust कर सकते हो, reds में इतना नहीं होगा, but basically जो lips है, वो आप enhance कर सकते हो, reds को लेके, अब एक चीज अगर lips की हम बात कर रहे हैं, male models में इतना नहीं होगा, female models में जाता होगा, still जो color है, जो give that glamorous look, आप ये चीज कर सकते हो, this is almost all, जो मैं दिखाना चाहरा था, बाकी अगर मैं नीचे आता हूँ, तो यहाँ पे color grading हम कर सकते हैं, color grading मैं skip कर गया, जो मैंने पिसली image में करा था, वो मैं दिखा देता हूँ, color grading, इसके उपर split tones की video अलग से मैं बना चुका हूँ, तो यह का सा saturation यहां बढ़ा दूँगा, अब जो shadows हैं, shadows में मैं अगर teal and orange effect देना चाहरा हूँ, उसको हम कर सकते हैं, बट बहुत minor करूँगा मैं saturation, let's suppose इसको इतना रख लेते हैं, and hue को मैं थोड़ा सा warm रखूँगा, अब balance आप adjust कर सकते हो, बट मैं इस से साब से इतना balance रखना now it is up to you guys, आप कैसे split toning करना चाहरे हो, color grading करना चाहते हो और नहीं करना चाहते है, if not you can avoid it, तो यह था एक advanced portrait editing in lightroom का tutorial, काफी चीज़े मैंने cover की, कुछ advanced features जो आपको helpful लगे होंगे, अगर लगे, do it the like button, subscribe to this channel, comment करके में को बताना है, I am trying my best कि जितना भी information हो सकता है, I give it out to you guys through YouTube, so that's it, हम इलते हैं आगे, कल most probably in a new video, तब तक, take care and keep clicking and keep editing, stay home, stay safe.